माफिया राज की समाप्ति का जो हम लोगों ने बेड़ा संकल्प लिया था, वो माफिया राज समाप्त किया हम लोगों ने। गरीब के साथ जो सरकार खड़ी रही, आज वो गरीब सरकार के साथ। उनके सत्तर विधायक को इस्तीफा दे देना चाहिए। जो लगता है ईवीएम से चुन के आए थे, उनको लगता है कि जनता ने उनको वोट नहीं दिया है।
और आज वो सिद्ध हो रहा है कि राम को लाने वाले लोग फिर से लौट करके यूपी में आ रहे हैं। पहले भी कहा था कि इतनी कांटी लग जाएगी कि वो पंक्चर रास्ते में ही हो जाएगा। तेल पिलावन लाठी घुमाने वाली सरकार चाहिए, उनको ईवीएम पर भरोसा नहीं है, उनको ठपाठप वाली मोहर चाहिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities में हुआ आपके साथ शिवम। उत्तर प्रदेश समेत देश के पांच राज्यों में चुनाव के परिणाम सामने निकल कर आ रहे हैं। ऐसे में आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश समेत देश के तीन राज्यों में बीजेपी ने अपनी बढ़त बनाई हुई है। ऐसे में इस वक्त हमारे साथ बिहार सरकार के मंत्री Nitin Nabin हैं, हम उनसे बात करेंगे। सर, यूपी समेत तीन राज्यों में बीजेपी की बढ़त दिख रही है।
देखिए, पूरे देश में भगवा लहराया है, मोदी जी और योगी जी का करिश्माई नेतृत्व दिखा है। माफिया राज की समाप्ति का जो हम लोगों ने बेड़ा संकल्प लिया था, वो माफिया राज समाप्त किया हम लोगों ने। और कहीं ना कहीं जो मोदी जी का और 80 लाख गरीब परिवारों को घर घर तक अन्न पहुंचाने की जो योजना थी, उन सभी चीज़ों पर गरीब के साथ जो सरकार खड़ी रही, आज वो गरीब सरकार के साथ खड़ी है।
आप लोगों ने भी बिहार विधानसभा में आज होली मनाई है।
मैं तो कहता हूं कि आज पूरी तरह से भगवा का माहौल है। राम श्री राम के नारे से गूंजा हुआ यूपी और देश आज निश्चित रूप से उसकी झलक बिहार में भी दिख रही है।
पर बिहार की मुख्य विपक्षी दल राजद का कहना है कि जब तक देश में ईवीएम से चुनाव होते रहेगा तब तक बीजेपी ही सत्ता में आएगी।
तो मेरा ये कहना है कि उनके सत्तर विधायक को इस्तीफा दे देना चाहिए। जो लगता है ईवीएम से चुन के आए थे, उनको लगता है कि जनता ने उनको वोट नहीं दिया है, तो पहले तो वो सत्तर विधायक इस्तीफा दें।
यूपी के विधायक संजय सिंह है, उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे। क्या लगता है सर, यूपी समेत देश के तीन राज्यों में जो चुनाव के परिणाम आ रहे हैं उसमें बीजेपी की बढ़त दिखते नजर आ रही है?
धन्यवाद, धन्यवाद। बढ़त प्रचंड बहुमत की तरफ हम सब लोग बढ़ रहे हैं। और हमने कल भी कहा था कि जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, पूरा यूपी बोल रहा था। और आज वो सिद्ध हो रहा है कि राम को लाने वाले लोग फिर से लौट करके यूपी में आ रहे हैं। और ये साइकिल और बाकी तो हमने पहले भी कहा था कि इतनी कांटी लग जाएगी कि वो पंक्चर रास्ते में ही हो जाएगा।
पर क्या लगता है यूपी में जो परिणाम आ रहे हैं उसमें पिछले बार विधानसभा चुनाव से इस बार सीटें कम नज़र आ रही हैं?
वो बहुत लोगों ने अपना अपना गठजोड़ कर लिया था, लेकिन जिन लोगों ने हमको हमारे गठजोड़ को छोड़ करके जो लोग गए उनकी क्या हालत है जरा देखिए। वो सारे लोग आज ध्वस्त हो गए हैं। केशव प्रसाद मौर्य हो चाहे राजभर जी हो, सब लोग ध्वस्त हो रहे हैं।
पर बिहार की मुख्य विपक्षी दल राजद का कहना है कि जब तक देश में ईवीएम से चुनाव होगा तब तक बीजेपी ही सत्ता में आएगी।
हाँ, तो उनको तो तेल पिलावन लाठी घुमाने वाली सरकार चाहिए, उनको ईवीएम पर भरोसा नहीं है, उनको ठपाठप वाली मोहर चाहिए ताकि गुंडागर्दी करके और जनादेश का को खत्म करके और सरकार बनाई जाए, यही वो चाहते हैं।
तो आप साफ तौर पे सुन सकते हैं, हमारे साथ बिहार सरकार के मंत्री Nitin Nabin के साथ साथ बीजेपी के विधायक संजय सिंह थे, जिन्होंने साफ तौर पे कहा है कि यूपी की जनता ने विकास की राह को चुना है और एक बार फिर से यूपी में आद-, योगी आदित्यनाथ की सरकार बनने जा रही है। बहरहाल आप बने रहे हमारे साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।